हलो फ्रेंट्स वल्कम टू माई चैनल फ्रेंट्स आज आपके साथ एक ऐसे फ्लांट के बारे में शेयर कर रही हूँ आईरेस जो कि पिछले 15 साल से मेरे पास है और केन यू बिलीव इसमें एक वार भी फ्लावरिंग नहीं हुई थी हला कि मुझे पता था इसमें फूल आते हैं लेकिन मेरे यांख कभी भी नहीं आये थी फ्रस्ट टाइम इसमें फ्लावरिंग हुई है और आप देखे कितना खुबसूरत फूल खिला है अभी परसों इसमें एक कली यहां पर बनी थी लेकिन वह पता नहीं मैंने पानी डाला उपर से तो वह पूरी गल गई क्यों गली आई डोंट नो बट यह देखे दूसरी कली उसमें से निकल रही है और आज एक तरीके से यह कह सकते हैं आप कि मेरा सपना था कि इस पौदे में कभी मेरे यां भी फूल खिले हैं और फर्स टाइम खिले हैं रिजन मैं कह सकती हू क्योंकि जैपर में जहां पर यह मेरा पौदा रखा रहता था वहां पर एवरी टाइम शेड रहती थी कुछ घंटे की बस दूप आती थी लेकिन यहां पर यह फुल सनलाइट में रिखा हूआ है और पांस एच्छे घंटे की इस पर धूप पड़ती है इसी वज़े से शा है यह खुबसूरस सा पौधा मेरे पास है जिसमें फ्लावरिंग हुई है और अगर आपको कहीं मिलता है तो इसको लगाईए यह इस तरीके से इसके बल्व होते हैं और अगर इस बल्व का मैं अगर मेरे पास काफी अच्छी मात्रा में यह डैवलेप हो जाता है लेकिन रइधोम्स निकल रहे हैं इनको मिट्टी में दवा देती हूं तब यह रॉट हो जाते हैं गल जाते हैं खराब हो जाते हैं अभी आप देख पा रहे होंगे जितनी भी हैं सारे एक्सपोज हो रखें मिट्टी से ऊपर आ रखें और इसको संलाइट मिली है इसी वज़े से शायद इसमें पहली बार 15 साल तो मैं बोल रही हूं 15 हो सकता है 15 साल से ज्यादा टाइम हो जब से यह पौदा मेरे पास है लेकिन फर्स टाइम फ्लावरिंग होई है यह मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है और सबसे अची चीज श्रायद इसको एक positive environment मिला जो मैं सारा कर हुँ उसकी वज़े से हुआ है या full sunlight मिली है उसकी वज़े से हुआ है जो भी है वाट यह मेरी विश्च थी कि मेरे यहां भी इस पौदे पर फूल खिलें और आज देखें कितना खुबसूरत color निकल के आया है तो अगर यह पौदा कहीं मिलता है आपको तो जरूर आली जे फुल sunlight में रखें मतलब 5-6 गंटे की sunlight आती है तो sufficient है और दूसरी चीज यह multiply होता जाता है आप देख पा रहे होंगे चोटे-चोटे से इस मैसे ऐसे निकलते रहते हैं चोटे-चोटे से rhizomes तो आप एक बार अगर लगा लेंगे तो definitely यह multiply करता रहेगा और मेरे प आपको पता चलेंगे thank you for watching और इसी तरीके से आपके गार्डन में भी miracle हो I hope इसी positive feel के साथ मैं मैं आपके साथ share करती रहती हूं अपने ideas तो बने रहेगा मेरे चैनल पर और खुब सारे color जो प्रकरतीके हैं उनको अपने गार्डन में जेगे दीजेगा thank you for watching